जए जवर्त नहीं थी कि गाउम के खिलाब तो वो पंचायट संवती की गई धींग तो पंचायद करो अगर पंचायत है तो अबस त्यार ना वैं आपकग त्वाइचार qua सब्सक्राइम50-3 अज हम पहुंचे हैं लोहारू के हाँ एक चल रहा धरना जो की काफी फेमस हो चुका है करकडी धरना और वहां के लोग आज अपने गाउं में ही एक पंचायत करने को मजबूर हुए हैं और उससे पंचायत की बड़ी वज़ा हम जानेंगे इन लोगों से दो दिन पहले भी गाउं में एक पंचायत हुई थी अब पंचायत पे पंचायत की जरूरत क्यों पड़ी और आब ये लोग दोबार से क्यों इकटे हुए हैं उस बात को लेकर चलिए बात चीत करते हैं महराज सदानन सरुस्ति भी काफी फेमस हो चुके हैं चाहे टिकरी बोडर की बात करें और सुनिल सोरान एड़ोकेट हैं ये भी चैकानूनी कारवाई की बात करें आद दूसरी बाते हैं धरने की संभालते हैं तुमारा जी पहले तो आप से ही चर्चा कर लेता हूँ आज ये आपको भी एक सफाई देनी पड़ी कि गाउं को मेरी जरूरत है या नहीं है या मैं गाउं के भले के लिए कर रहा हूं या फिर गाउं के युवाओं को बहका के और फुचला के सरकार के विपक्स में खड़ा कर रहा हूं तो क्यों जरूरत पड़ी ये दो तिन दिन पहले जो पंचायत हुई बताओं है उसमें एक वीडियो वायरल होई थी उसमें आ रहे थ कर रहे हैं तो मनने तो सफाई नहीं पड़ी मैं नहीं चाहूं गाम आप पसमा बाइचारा खराब हो गाम आप पसमें शर्फ उटे गाम की समर देर सुक्षांती खातर मने जब वीडियो सुनी तो मने इन सब तहीं बताइब गाम की इव गाम न पूरी सामती देदी और या पहले आपका जो परिवार है वह प्राचिन काल से यहां रहता रहा है यह दूसरे जो लोग दूसरी पंचायत के सदस्थ से थे वह बाद में आए हैं नहीं ऐसी कोई बात नहीं थी बात मेरा उसका यह था कि उन लोगों नहीं यह का कि अमारे गाउं के नहीं है वहाँ उनने पहली बात आपने के वह पंचायत नहीं थी अपने घर अपने समर्थकों को या दलाल के समर्थकों को यह दलाल की की हुई साजिस थी उसका कुछ न अपने समर्थकों के गर यह किसी गाओं के गाओं के पूरा गाओं बैटा है कि यह गाओं का मेंचोक है दूसरा उदर है गाओं के मेंचोक में कोई पंचायत नहीं उनके समर्थकों के उनके घर पे मिटिंग थी और उसमें वो यह कह रहे हैं कि दढ़ना पर बैठने वाले ल पर ब्रस्ताचार की सिकाईते हो चुकी है तो वह लोग हैं अभी तो आपके सामbnें पूरे गाहों और लगाई कि यह दर्णा पूरे गाउं का है और पूरी लोवारू का है लेकिन आपने कहा कि वहाँ पर चंद लोग मौझूद थे आज की पंचायत में कितने लोग मानते हैं यह मैं नहीं बताऊंगा यह आपका कैमरा और आप बताएं देखेंगे कि इस गाउं में मैं बता सकते हो कि कितने लोग यह हैं और कितने नहीं लोग मोझायत में लिखा था कि तनी वीडियोज थी उनमें दिख रहा था-पिस क्या वह लोग यूद्स सेहमती नहीं बन सकती परसंटल काम के लिए तो आ सकते हैं। इसने भी इसके लिए मंझूरी दे रहा है। जब अमारी खापने और दलाल खापने उसका बैसकार कर रखे हैं तो ऑम उसका पूरा बैसकार रखेंगा। दूसरी बात विकास पर मैं बात करूंगा, विकास की बात, क्योंकि दो साल होने को जा रहे हैं इस सरकार को, अब लास में सरकार है, यह 21 में दो साल क्रोस कर लेगी यह सरकार, और बड़ी उस पंचायत में भी यह बात रखी गई थी कि लोहारू हलके के लिए बड़ी लेकिन मैं बात कर रहा हूं उन लोगों की उन्होंने कहा है कि यहां पर करोडों के काम चल रहे हैं और वो जेपी दलाल की बदोलत हो रहे हैं अगर वो गाउं में इंट्री करेंगे आ फिर हलके में घूमेंगे समस्यां सुनेंगे तो और ज्यादा विकास करवा पाएंगे इ ज्यादा तर विदायक मंत्री रहें यहां से पहले चोदरी बादुर सिंग मंत्री रहें उनसे पहले चंद्रावती यहां मंत्री रहें यहां के विदायक ज्यादा मंत्री रहें ऐसी कोई बात नहीं दूसरी बात कोण से विकास की बात करें बीजेपी ने विकास कोण सा कि कि भी एकशने सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना विखास नहीं तोल्टैक्स लगाना विकास नहीं है नहीं पता है लोगों के शिब्स बटा दे कितने सब्सक्राइब शोडरी बंचीला के टाइम उन्हीं सोटेश का बज़ट पास भाता जो इस rant AG पूरिनी के करसी मंत्री दन खड की आप सी गुटबाजी के वजए से दस साल अटका रहा जो अब बनने को सुरू हुआ है लेकिन जेपी दिलाल तो अब गहते हैं ना कि मैं मंत्री का उदा उन्हें अभी मिला उससे पहले तो यह सामाने कारे करता है उससे पहले दो साल होगी सरकार को कितना विकास करवा दिया जेपी दिलाल कितना करवा दिया इस गाउं ने लोगों से पुजले इस गाउं में कितना विकास करवा दिया कौन सी चीज बनवा दी इस गाउं में चलिए फिर आने वाले वक्त में किस हिसाब से आप का जो यह धरना चल रहा है चाए खर पूरन रूप से लागौ करता है टाइगरा मने पहले भी किया है सुनिल जी मैं بात करूंगा गाउं के बटवारे की वहां पे भी लोग am食べ होते हैं यहां पे भी लोग मौजूद होते हैं तो कहीं ना कहीं मैं एक party की बात नहीं करता लेकिन राजनीतिक लोगों की जो मन्षा होती है डिवाइड़ रूल वाली हो छाबित तो यहां हो गई क्योंकि लोग बातेंगे तो कुछ लोग दूसेटी पंड़ेंगे असकी एक लिए करेंगे आपके सामने आपने देख्वा होगा उसकानों से सुने है पूरे गाओं निकाया भी दर्णास सही रहसे चलेगा पूरा सही योगाओं का रहेगा आप के समने की बात है रही दूसरी बात बटवारे के बटवारा नहीं है यह समर्थ है कहरोगे आंजिके मेहां nn.. इनव experts बी पर्टियों कि बॉटर के वाइन ओजने में तोगे बाते है कि इसान लोगों की जो डूसरों के कंदों भे बंदू रुके चला रहे ना उनको सबक समझे तॉ हरियाना या आसपास के अलाकों की बात करें तो समाध में सबसे बड़ा अगर मैं कानुन की बात करू तो पंचायत को भी मानते हैं पंच परवेसर माने जाते हैं उसकी जरूरत पड़ती है जब मामला आपस में परिवार में या फिर दो लोगों में सुलज्टा नहीं है तो वापस में बीच में डिसके संद्था है ना तो गाव ने तो रखने की जोड़ तो नहीं थी कि गई पंचायत नहीं थी थी दूसरा उनको समझ्चा इसले ने उनको समस्चा यही है कि वह सरकार का विरोध क्यों करें कि वह सरकार के आदमीं वह खुद कह रहे हैं कि हम तो आप में से कोई बात रखना चाहता हो अपना पक्स रखना चाहता हो नहीं तो हम यहां पर मोजूद शेकड़ों लोग हैं और कहीं न कहीं जो आज चर्चा हुई उस पंचायत के उपर है और बड़ा मुद्धा है बीजेपी के निता जेजेपी के निता उनमें सामिल है जेपी दिलाल जो इस हलके के यहां से मंतरी भी हैं उनका विरोध करने के लिए एक अलग तरीके से खिसानों ने जो फैसला लिय था उसके उपर बड़ी बाते चल रही हैं और जेपी दलाल को विकास कारी के लिए बुलाना चाहते हैं इसी गाउं के लोग अब दुबारा से पंचायत हुई है और उस पंचायत में जो साबित हुआ है उसको लेकर अब आपका क्या मानना है क्या एक मंत्री होते हुए जेप क्याम कला व्कारण कारे क्या माइब जंब बाल से उते ही हिए और उस्तां करेंель से कुछ़ी चैदर शाहते हाथ लाश्त प्लकतरै कि पली कावी हैं।